नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले एक नजर आज की टॉप हेडलाइंस पर। PM Modi मेरठ से चुनावी सभा का करेंगे आगाज। 30 मार्च को वेस्ट यूपी की पहली रैली कर सकते हैं प्रधानमंत्री। कांग्रेस नेता के बिगड़े बोल पर भड़की BJP. Delhi CM Kejriwal ED custody से चला रहे सरकार, अब तक दो आदेश किया जारी। सीएम की गिरफ्तारी पर आप कार्यकर्ताओं ने किया प्रदर्शन। दिल्ली शराब घोटाले में गिरफ्तार K Kavitha की बड़ी मुश्किलें, कोर्ट ने 9 अप्रैल तक के लिए न्यायिक हिरासत में भेजा। 1 अप्रैल को होगी जमानत पर सुनवाई। कंगना पर टिप्पणी कर बुरी फंसी सुप्रिया श्रीनेत, बीजेपी डेलीगेशन चुनाव आयोग से मिलकर करेगा शिकायत। एनसीडब्ल्यू प्रमुख रेखा शर्मा ने की माफी मांगने की बात। बिहार में टूटने की कगार पर Mahagathbandhan, कांग्रेस नेता ने सब कुछ कर दिया क्लियर, बताया किन सीटों को लेकर आरजेडी से फंस रही बात। सबसे पहली खबर में बात PM Modi की। लोकसभा चुनाव 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 30 मार्च को पहली चुनावी रैली करेंगे। पहले चरण के चुनाव के लिए भाजपा जाटलैंड से प्रचार की शुरुआत करने जा रही है। PM Modi पश्चिम क्षेत्र की पहली चुनावी सभा क्रांतिधरा मेरठ से करेंगे। पार्टी कार्यकर्ताओं के पास PM Modi की पहली चुनावी सभा का कार्यक्रम आ चुका है। वहीं दूसरी तरफ कर्नाटक के मंत्री शिवराज तंगदागी ने एक चुनावी रैली में PM Modi के खिलाफ विवादित टिप्पणी की। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार ने क्या युवाओं को नौकरी दी? यदि युवा रोजगार मांगते हैं तो भाजपा उनसे पकौड़ा बेचने के लिए कहती है, उन्हें शर्म आनी चाहिए। फिर भी अगर छात्र मोदी मोदी करते हैं तो उन्हें थप्पड़ मारा जाना चाहिए। ये किस तरीके की बयानबाजी हो रही है?
देखिए, कांग्रेस पार्टी फ्रस्ट्रेटेड हो चुकी है, उनको मालूम चल चुका है कि वो चुनाव नहीं जीत सकते। तो आप इस तरह की भाषा किसको आप थप्पड़ मारोगे? छात्रों को, वोटर्स को थप्पड़ मार के आप चुनाव जीतना चाहते हो, मुबारक हो आपको। तो कांग्रेस पार्टी इसी तरह के बयानों में फंसते चली जाएगी। और प्रधानमंत्री मोदी अपनी पहली रैली जो है उन्होंने श्री राम के साथ जो है घोषणा कर दी। मेरठ से टिकट मिला है रामायण सीरियल में जिन्होंने राम का, राम की भूमिका अदा की, Arun Govil. Arun Govil के साथ मेरठ में पहली रैली हो रही है और आपको मैं बता दूं उसमें जयंत चौधरी भी आएंगे। बताया ये जा रहा है कि 5 से 7 लाख लोगों की वहां पे उपस्थिति होने जा रही है। तो यलगार एक तरफ से एक बड़ी रैली से हो रही है और कांग्रेस पार्टी अभी तक फंसी हुई है टिकट बंटवारे में, अपशब्द बोलने में, कमेंट करने में। तो ये बता रहा है कि किस तरीके से कांग्रेस पार्टी ने इस पूरे चुनाव को खुद ही अपनी गलतियों की वजह से वन साइडेड कर दिया है।
जी, अगली खबर में बात केजरीवाल की। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने ईडी की कस्टडी में रहते एक और निर्देश दिया। केजरीवाल ने इस बार स्वास्थ्य विभाग को लेकर निर्देश दिया है। दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सौरभ भारद्वाज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि आज केजरीवाल जी हिरासत में हैं तो भी दिल्ली के लोगों के स्वास्थ्य को लेकर चिंतित है। इस बीच केजरीवाल के हिरासत से दिए गए आदेश पर ईडी ने सवाल उठाए हैं। वहीं दूसरी तरफ आज केजरीवाल की गिरफ्तारी के खिलाफ पार्टी कार्यकर्ता सड़क पर उतरे, जिसके बाद पुलिस ने इनको हिरासत में भी लिया। क्या चल क्या रहा है ये दिल्ली के अंदर, कुछ तो समझ में नहीं आ रहा।
देखिए, पिछले 9 सालों में जब से ये चीफ मिनिस्टर रहा है, हमें आम आदमी पार्टी के लोग बता रहे हैं कि आज तक कभी भी इस तरह का दिशा निर्देश जब वो बाहर था तो कभी अपने मंत्रियों को नहीं दिया। जेल जाने के बाद जनता याद आ रही है, तुम्हारे इस ड्रामे से कुछ नहीं होने जा रहा, जनता की सिंपैथी तुम्हारे साथ नहीं आने वाली है। और ये फर्जी लेटर्स, ये फर्जी लेटर ये क्या है? आपने पहले लेटर में कह दिया भाई क्या आतिशी मार लेना एक नकारी मिनिस्टर है, उसको मालूम नहीं कि कहाँ दिक्कत हो रही है कहाँ दिक्कत नहीं हो रही, मुझे ईडी हिरासत में मालूम चल जा रहा है और हमको मालूम है कि कामचोर लोग हैं, इसलिए हमको दिशा निर्देश देना पड़ रहा है। मंत्री प्रॉम्प्ट हो तो ये तो आदेश देने की आवश्यकता नहीं थी। आज तुमने बता दिया सौरभ भारद्वाज भी किसी काम का नहीं है, ये भी कामचोर है, नकारा है, क्योंकि दवाइयां नहीं मिल रही हैं, टेस्ट नहीं हो रहे हैं, तो तुमने मंत्री क्यों बना रखा है इसको झाल बजाने के लिए? और कल तो चिट्ठी दिखाई, आतिशी मार्लेना ने पहले पत्र को तो दिखाया कि यह आदेश आया है, मेरे आंखों में आंसू आ रहे हैं। आज सौरभ भारद्वाज ने पत्र क्यों नहीं दिखाया? वैसे ये जो चिट्ठी का जो खेल चल रहा है केजरीवाल के लिए बड़ा महंगा पड़ने वाला है। कारण ईडी ने इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दिया है। ईडी की तरफ से साफ साफ कहा गया है कि ना हमने कभी कोई कंप्यूटर दिया, न टाइपिंग करने की कोई सुविधा है वहां पे, न प्रिंट आउट निकालने की सुविधा है, और तो और हमने एक भी कागज केजरीवाल के हाथ में नहीं दिया और उसके, उसकी पत्नी और उसका जो पीए है विभव, ये जब मिलने आता है तो उसकी पूरी वीडियो रिकॉर्डिंग होती है। इस दौरान वो कुछ दे दें और वो उसे लेकर के बाहर चले जाए, ऐसी कोई घटना हुई नहीं है। तो ये जो आतिशी मारलेना और सौरभ भारद्वाज हैं वो बताएं, क्योंकि इसके ऊपर अब जांच शुरू हो गई है।
जी, इस खबर में बात K Kavitha की। दिल्ली की शराब नीति मामले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग केस में आरोपी बीआरएस नेता K Kavitha को राउज एवेन्यू कोर्ट ने 9 अप्रैल तक न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। कोर्ट 1 अप्रैल को K Kavitha की अंतरिम जमानत याचिका पर सुनवाई करेगी। ईडी ने उन्हें न्यायिक हिरासत में भेजने के लिए कोर्ट में आवेदन दाखिल किया था। वहीं K Kavitha ने कोर्ट से अंतरिम जमानत मांगी थी। इसके लिए उन्होंने अपने बेटे की बोर्ड परीक्षा का हवाला दिया था। अब क्या लग रहा है किस तरीके से केजरीवाल की फिर एक बार मुश्किलें बढ़ने वाली हैं?
देखिए, आज K Kavitha को न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। क्यों? क्योंकि ईडी ने कह दिया कि हमारी पूछताछ पूरी हो गई, जो सवाल पूछना था, जो उन्हें जवाब देना था, वो जवाब दे दिया गया। इसलिए उन्होंने, ईडी वालों ने अपनी कस्टडी की मांग ही नहीं की, मतलब काम पूरा हो गया। एक तारीख को उनकी रेगुलर बेल की सुनवाई है। अब ये समझ लीजिए कि केजरीवाल के खिलाफ K Kavitha ने सारे राज खोल दिए हैं। अदरवाइज पूछताछ कराना था, आमने सामने बिठाना था, तो कोर्ट में ईडी ने कह दिया आमने सामने हमने बिठा लिया, बिल्कुल सेटिस्फाइड है, she has done her duty. अब इनको आप न्यायिक हिरासत में भेज दीजिए ताकि जो बेल का काम है वो शुरू की जा सके। तो एक तारीख को अगर ईडी अपोज नहीं करती है तो इसका मतलब बिल्कुल साफ है कि K Kavitha अरविंद केजरीवाल के खिलाफ सरकारी गवाह बनेगी और यही केजरीवाल के लिए बहुत बड़ी चिंता का सबब है।
जी, और अब बात कंगना पर शर्मनाक बयान की। लोकसभा चुनाव 2024 से पहले नेताओं की बयानबाजी उन पर ही भारी पड़ती दिख रही है। कांग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने बीजेपी के लोकसभा उम्मीदवार और फिल्म अभिनेत्री Kangana Ranaut पर बेहद ही शर्मनाक टिप्पणी की, जिसके बाद बवाल मचा हुआ है। अपनी टिप्पणी की वजह से अब कांग्रेस नेता मुश्किल में फंसती नजर आ रही हैं, क्योंकि बीजेपी का एक प्रतिनिधि मंडल चुनाव आयोग से मुलाकात करके इसकी शिकायत करने वाला है। वहीं एनसीडब्ल्यू प्रमुख रेखा शर्मा ने कहा कि यह बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि एक महिला दूसरी महिला के खिलाफ ऐसी अपमानजनक भाषा का इस्तेमाल कर रही है। राष्ट्रीय महिला आयोग ने इसे बहुत गंभीरता से लिया है। हमने पार्टी और नेता के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने के लिए चुनाव आयोग को लिखा है। इसको लेकर कंगना से माफी मांगनी चाहिए और मुझे उम्मीद है कि सोनिया गांधी इनके खिलाफ कार्रवाई करेंगी। क्या लगता है कांग्रेस इस तरह से चुनाव जीतेगी क्या?
देखिए, सुप्रिया श्रीनेत की तरफ से जो बहानेबाजी बताई जा रही है कि हमने नहीं किया, मेरे सोशल मीडिया के अकाउंट्स का पासवर्ड कुछ और लोगों के पास है। किसके पास है, उसका नाम बताओ। या आपने किसी एजेंसी को हायर कर लिया है? वो दिल्ली में बैठा है, दुबई में बैठा है, लंदन में बैठा है, कौन लोग हैं? भूत है क्या? आपको बताना चाहिए कि किन किन लोगों के पास है। राहुल गांधी अपने से टाइप नहीं कर सकता, इसलिए उसके लिए कोई और लिखता है। आप तो पत्रकार रही हैं, कैसे चला गया? और ये कह के कि हमारा अकाउंट कोई और हैंडल करता है, आप इस रिस्पॉन्सिबिलिटी से बच नहीं सकते, क्योंकि कांग्रेस के दूसरे नेता कह रहे हैं कि सुप्रिया श्रीनेत का अकाउंट हैक हो गया। ये सोची समझी चाल है। आप इस तरीके से अपने स्तर को नाले में डाल देंगे। सड़क छाप भाषा, आपको कम से कम इस बात की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए कि आप एक नेशनल पार्टी के सोशल मीडिया इंचार्ज हैं। तो कांग्रेस पार्टी तो मंडी सीट हार गई, क्योंकि आपने मंडी को भी बदनाम कर दिया, मंडी शहर को भी आपने बदनाम कर दिया। किस ध्येय से किया गया, क्या सिख माइंडसेट के तहत उस तरह का ट्वीट किया गया, उस पर जाना बेकार है। लेकिन जिस हिसाब से आपने Kangana Ranaut की वो तस्वीर लगाई, उसके बाद कल कोई सोनिया गांधी की उस तरह की तस्वीरें लगाना शुरू कर देगा तो कल आप चीखिएगा और चिल्लाइएगा नहीं कि हमारे साथ जो है अन्याय हो रहा है, क्योंकि आपने शुरुआत की है तो अंत तो कोई और करेगा।
जी।
और यही कांग्रेस पार्टी की सबसे बड़ी समस्या है। राजनीति करने वाले लोगों को राहुल गांधी ने बाहर कर दिया और अभद्रता फैलाने वाले, गाली गलौज करने वालों को सारी जिम्मेदारी राहुल गांधी ने दी दी है। यही सबसे बड़ी समस्या है।
जी। और आखिरी खबर में बात बिहार Mahagathbandhan की। बिहार में इंडी गठबंधन के घटक दलों के बीच अब तक सीट बंटवारा नहीं हो पाया है। कटिहार सीट को लेकर Mahagathbandhan में पेच फंसा हुआ है। इस बीच कांग्रेस नेता तारिक अनवर ने सब कुछ क्लियर करने की कोशिश की है। तारिक अनवर ने कहा कि बिहार में सीट शेयरिंग पर बातचीत चल रही है, हम ज्यादातर सीटों पर सहमत हो गए हैं, एक दो सीटों पर मतभेद है, इसका गठबंधन पर कोई असर नहीं पड़ेगा। आखिर Mahagathbandhan में दिखाने की क्या कोशिश हो रही है?
देखिए, कम से कम छह दिन पहले capital tv ने तीन सीटों के ऊपर कहानी बताई थी, अब तो वो चार पांच हो गई संख्या।
हम्म।
कटिहार, बेगूसराय, औरंगाबाद, capital tv ने खुलासा किया था कि ये ठीक ठाक नहीं चल रहा, ये आपस में खत्म होगा मसला। लेकिन खबर जब हम लोगों ने डाला तो दिल्ली में बैठे एक वरिष्ठ कांग्रेसी लीडर ने फोन करके कहा तुम लोग अफवाह फैलाते हो। मैंने आज फोन किया उनको, हमने कहा हमारी अफवाह तो खबर निकली और आपका सत्य जो है वो झूठ निकला। आज टेलीविजन पे आकर के तारिक अनवर कह रहे हैं, उस, उस दिन हमने यही कहा था कि तारिक अनवर की सीट जाएगी, लालू यादव नहीं देंगे उसको। जो जो जीतने वाली सीट है, लालू यादव चाहते कि उनका व्यक्ति, उनकी पार्टी का लोग जो वहां पे वो चुनाव लड़े। औरंगाबाद में निखिल बाबू की सीट वो जानी जानी थी, कन्हैया को आपने बेगूसराय से भगवा दिया। कन्हैया को तो लड़ने नहीं देंगे, राहुल गांधी कितना भी टेंट्रम दिखाते रहे। तो, तो आरजेडी ने क्लियर कट कर लिया है कि भाई कांग्रेस को सीट देने का मतलब है सीट लूज करना। उसका कारण मैं बता देता हूं, क्योंकि आरजेडी के ही लोग जो है कांग्रेस पार्टी को वोट नहीं करेंगे। तो जहां जहां सिचुएशन ठीक है, जहां जीत सकते हैं, वहां आरजेडी वोट बटे ना और उस वजह से हम जीत जाए, इसलिए लालू यादव अपनी पार्टी के बारे में सोच रहे हैं। कल फाइनल मीटिंग है, आपने एक और नया एलिमेंट डाल दिया पप्पू यादव को लेकर के। अब वो कह रहे हैं भाई पूर्णिया में नहीं अगर लड़ूंगा तो फिर अपनी जान दे दूंगा, लेकिन पूर्णिया से ही लड़ूंगा। तो अब देखिए कल कौन जान देता है, किसका प्राण बचता है और कौन लोग जो है यहाँ पे डिक्टेट करते हैं। अदरवाइज ऐसा लग रहा है कि जितने पावरफुल पावरफुल लीडर्स के सीटों को काटा है लालू यादव ने, ये गठबंधन होना अब नामुमकिन सा दिख रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश और विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital tv. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, capital tv को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।